महाराज जी, आठ या नौ दिन की जो आप RAM KATHA करते हैं तो उसके बाद पूरे कार्यक्रम के दौरान, पूरे प्रोग्राम के दौरान एक सार निकलता होगा कि हमें लास्ट में जो है ये सार लोगों को दे करके जाना है। हर रोज़ देते हैं, लेकिन उसका निचोड़ निष्कर्ष पर आप जो है अंतिम दिवस जब कथा होती होगी तो लोगों को दे दे के जाते होंगे। तो इस प्रोग्राम को हम समाप्त करें कि उसके पहले हम चाहेंगे कि आप लोगों को सार अपनी तरफ से, निष्कर्ष अपनी तरफ से जो आप कहना चाहते हैं दिशा के दर्शकों को, वो।
ये बहुत अच्छा आपने प्रश्न उठाया। हम लोग RAM KATHA कहते हैं, मनोरंजन होता होगा, हमको कुछ न कुछ आर्थिक लाभ भी होता होगा, वो एक अलग विषय है। RAM KATHA वास्तव में मनोरंजन का साधन नहीं है, किसी राज परिवार की गाथा नहीं है, किसी महापुरुष का वर्णन भी नहीं है। RAM KATHA राम निर्माण की कथा है। एक आम व्यक्ति भी राम कैसे बन सकता है, इसका सांचा श्री RAM KATHA है। जो समस्याएं हमारे परिवार में आज हैं, समाज में जो समस्याएं आज हैं, राष्ट्र में जो समस्याएं आज हैं, ठीक इससे और ज़्यादा बड़ी समस्या राम जी के भी परिवार में थी, उस समय के समाज में भी थी, उस समय राष्ट्र में भी इसी प्रकार की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी यही समस्याएं थी जो आज हमारे यहाँ हैं। उन सारी समस्याओं का निदान कैसे राम करते गए, उसी की राम लीला बनती चली गई, उसी की RAM KATHA बनती चली गई। और लौटकर जब राम आए हैं तो कैसे रामराज स्थापित हो गया, इस बीच में उन्होंने क्या-क्या किया। परिवार में जब बंटवारे का झगड़ा हुआ तो शांत पूर्वक चुपचाप निकल गए। पिताजी को ये तक नहीं कहा कि मेरा दोष क्या है, मुझे क्यों निकाला जा रहा है। पिता की इच्छा है बेटा बाहर जाओ, तो वो बाहर चले गए। प्रजा उपेक्षित थी उस राज्य में, तो छोटे बड़े में बड़ी भारी खाई थी, तो उस खाई को पाटने के लिए गुह से यात्रा प्रारंभ कर दी। समाज के छोटे अछूत व्यक्ति के पास प्रभु बैठ गए, उससे गिड़गिड़ाकर नाव मांगते हैं। शबरी जैसी अछूत महिला के पास बैठकर उसके हाथ का भोजन करते हैं। जो बानर जाति कामी चंचल मानी जाती है, ऐसे आचरणहीन समाज के अंदर जाकर उनको अपना मित्र बनाया। जो बिल्कुल राक्षसी जीवन जी रहे थे, हत्याएं कर रहे थे, दुनिया भर के दुर्गुण थे, मांसाहार, मदिराचार, पापाचार, अपहरण, बलात्कार, जो कुछ हो सकता है बुरे के नाम पर, जो समाज सब कुछ करता था, वहां तक भी प्रभु पहुंच गए। और अच्छे लोगों में और बुरे लोगों में कितना बड़ा अंतर, खाई बढ़ चुकी थी, चार सौ कोस की खाई थी, उस चार सौ कोस की खाई को सेतुबंध के नाम से पाटा। वहां शिव की स्थापना इसलिए कि शिव कल्याण के प्रतीक हैं, सारे समाज का कल्याण होना चाहिए। प्रभु लंका में गए, उसमें से कौन हमारे इस अभियान को सहयोग दे सकता है, तो थोड़ा सद्गुणी विभीषण दिखाई दिए। येन केन प्रकारेण समझा बुझाकर उनको उस पक्ष से लाकर उस सारी प्रवृत्तियों को नष्ट किया। उन्होंने व्यक्ति नहीं मारे, उस प्रवृत्ति को समाप्त किया और सारे देश में एक अच्छा सात्विकता का, बंधुत्व का, भाईचारे का संदेश देते देते फिर अवध के सिंहासन पर आए। फिर रामराज्य निर्मित हुआ। रामराज्य शासन की संवैधानिक व्यवस्था नहीं थी, रामराज एक समाज के सदाचरण की परम अवस्था थी कि समाज का व्यक्ति जब सदाचारी होता है, संवेदनशील होता है, परोपकारी होता है, धर्मशील होता है, पुण्यात्मा होता है, सद्गुणी होता है, तो फिर वो शासन रामराज्य कहलाता है। गद्दी पर कोई भी बैठे वो राम का ही राज्य माना जाएगा। आज जैसे कहा जाता है हम रामराज्य स्थापित करेंगे, तो रामराज्य स्थापित कैसे हो सकता है? उसके लिए राम कहाँ से आएंगे? तो नहीं नहीं, राम को लाने की जरूरत नहीं है। राम जिन गुणों के प्रतीक थे उन गुणों को स्थापित अपने अंदर करो, फिर जो बैठेगा वो राजा राम ही कहलाएगा, उसका राज्य भी राम राज्य कहलाएगा। ये परिवार से प्रारंभ हो सकता है, राष्ट्र तक जा सकता है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर को भी पहुंच सकता है। तो राम राज्य की शुरुआत RAM KATHA के द्वारा। RAM KATHA ये राम निर्माण का साधन है, RAM KATHA राम निर्माण का माध्यम है, उसका सांचा है। इस कथा में से निकलिए, आप राम हो जाएंगे। और मेरी इच्छा है, मेरी प्रार्थना है, मेरे प्रभु के प्रति मेरी एक मांग है कि ये पूरा देश राम बने और इस देश के राम की सुगंध फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक जाए। सारा विश्व राम राज्य की इस पावन गंगा में गोते लगाए, सब सुखी हों, सब सच्चित्र चरित्र हों, सब आनंदित हों, सब प्रसन्न हों, सब बंधुत्व के भाव से बंधे हों, सब सदाचारी समाज हो, नारी का आदर हो, दीनहीन गरीब उपेक्षित उत्पीड़ित ये सभी इस प्रकाश के अंदर प्रवेश करें। ऐसी मेरी इच्छा, ऐसा मेरा संकल्प, ऐसी प्रभु से प्रार्थना। और यही आपसे मेरी विनती है कि इस संदेश को जितना हो सके समाज तक, इसको नीचे तक ले जाइए, ताकि समाज भी अपना रास्ता निर्धारित कर सके कि मुझे किस रास्ते पर चलना है, अब तक मैं किस रास्ते पर था। मार्ग तो ये है, उस प्रकाश को आप गली गली घर घर तक पहुंचाइए, आपकी बड़ी कृपा होगी। धन्यवाद।